जब हमने ये कंपनियों को खरीदा था, करीबन दोस्तों ये वो समय होगा, आज अगर इन कंपनियों ने huge wealth creation करके दिया है, तो उसके पीछे दो कारण है, एक volume बड़े और धंदे बड़े, तो quality company ली तो हमारे profit भी बड़े, profit बड़े, देको सब spill over effect है, profit बड़े तो हमको dividend regular आने लगा, हमारी bank में cash flow continue हो गया, ये तो मेरी बात हुई, हमारी company, एक निवेशक के तौर पे मेरे bank में dividend आने लगे, मेरी जो company जहां पे मैंने निवेश किया है, तो company का भी cash flow चालू रहा, right, क्योंकि dividend बाटने के बाद पैसा बचा, हो भी तो add होता गया reserve में, तो company का भी cash flow चालू, मेरा भी cash flow चालू, मुझे भी पैसे मिल रहे, company के पास भी पैसे जा रहे, over the period of time, ऐसी company रॉकेट बनती है, right, ऐसी company हो में, आपको multi-year rally नजर आती है, तो, all right, यहां पे ही ध्यान देने का, अभी volume बिगडे हुए, तो अभी तूटनी पढ़ने का, relax हो पे, अरे continue cotton on cotton के volume में गिरावट आती जा रही है, तो aggressive होने का time नहीं है, भले share नीचे, aggressive कब होने का, जब आपको volume में ton दिखे, volume बढ़े, दोस्तो, after all, हमें ऐसी company चीए, जो 15 बिष्टका से तंदे को बढ़ाए, right, तो 15 बिष्टका से तंदे बढ़ेंगे, तो सब कुछ अच्छा हो, तो एक चीज़ आपने देखी होगी, कि margin range bound होते है, है ना range bound, पर over the period of time, वो expand होते है, hello everybody, त्यान है आपका, क्या बात कर रहा हूँ, margin range bound होते है, पर over the period of time, जैसे आपकी company के volume बढ़ते है, आपकी industry mature होती जाती है, आपके margin भी बढ़ते है, वो एक range में ही रहेंगे, फ तो आप ऐसा relax हो में नहीं, आप ज्यादातर company हो में दोस्तों ये चीज़ देखोगे, जैसे जैसे आपकी industry mature होगी, आपके margin बढ़ेंगे, शुरू आपके तोर में जब कम margin होते है, आपको dividend कम मिलता है, ये वो समय होता है, जब पैसे की जरूर होती है company में, in fact, fund लगाते ह stakeholder और पैसे की जरूरत होती है, लेकिन जब sector mature हो जाता है, तब दोस्तों fund मिलने का समय आता है, वो company से outslow आने लगता है, और वो company फिर बहुत लंबे समय तक investor को तगड़ा पैसा देती है, right, कि margin भी तगड़े हो गये, बराबर है, तो margin को कभी CT रेखा में उम्मीद मत करो, अब दोस्तों भाव जब आपने देखे, जहां पर जैसे आपने long term, relax हो के, अगर P.E. देखे हो, देखो शुरुआत में कैसा P.E. चलता था, बिल्कुल सस्ता, क्यों ऐसा, right, उत समय यह वो टाइम था दोस्तों जब इंडिया में business पढ़िया नहीं थे, हमने आपको पहले समझाया है कि 1991 के बाद privatization proper way में चालू हुआ, उसके पहले तो license राग था, तो यह पूरा 2003 तक का एक दौर चला, यह समय था, पूरा समय, industries के लिए, तो यह time पर कौन P.E. देगा Indian कंपनियों को, नहीं मिलेगा P.E. इनको, पर जैसे 2003 के बाद हमने privatization किया, liberalization किया, market open किया, volume बढ़ने लगे, कि लोगों के पास पैसे आये दोस्तो, private jobs का सर्जन हुआ, लोगों की कमाई बढ़ी तो लोग घर इतने चालू किये, तो हर एक sector को फाइदा हुआ, फिर आप देखोगे दोस्तों, P.E. एक्सपांचन हुआ, हुआ कि नहीं P.E. एक्सपांचन हुआ, यह